Well, good morning, good afternoon, good evening, my dear friends. Welcome to my channel, The Travel Man. कैसे हैं आप सब लोग? और आप लोगों के लिए कुछ इंपॉर्टेंट ज़रूरी चीज़ें इस वीडियो में जो लोग thailand travel करने लगे हैं वो मैं डिस्कस करना चाहता हूँ, क्योंकि ये चीज़ें हम कभी डिस्कस करते थे जब वैक्सीन के सर्टिफिकेट्स आपको दिखाने पड़ते थे या इंश्योरेंस लेनी पड़ती थी। इंश्योरेंस के और चीप आरटीपीसीआर टेस्ट की जो लिंक्स और रिसोर्सेज हैं, पहली बात आप मेरी साइट से ले सकते हैं। अब उसमें मैं ये नहीं कहता कि चीपेस्ट आरटीपीसीआर टेस्ट हैं, जो भी मेरे, मैंने रिसर्च करके निकाला है मैंने आपके साथ शेयर कर दिया, लेकिन अगर आपको कोई चीप रिसोर्सेज मिलते हैं तो प्लीज़ लोगों के साथ शेयर करें कमेंट सेक्शन के अंदर, और उसे मैं उस लिस्ट में ऐड कर दूंगा। चलिए अब बात करते हैं कि हमें अब आगे कैसे प्लान करना है अपना ट्रैवल, अब किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है। बेसिकली मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ ताकि हम कोई चीज़ इसके रिगार्डिंग मिस ना करें। चेंज यहाँ पे देखने सुनने को मिल रहा है, हमारे सामने है कि जो civil aviation authority of Thailand है, उन्होंने अभी एयरलाइंस को दोबारा से रिवाइज डायरेक्टिव्स इशू किए हैं और उसमें कहा है कि जो लोग NON-VACCINATED हैं वो भी ट्रैवल कर सकते हैं, लेकिन उनका एक ऑन अराइवल टेस्ट होगा, ठीक है ना। अब ये डेवलपिंग स्टोरी है, इसमें अभी ये चीज़ क्लियर नहीं होती हमें, ये टेस्ट की जो कॉस्ट है वो कौन बेयर करेगा और वो किस टाइप का टेस्ट है। वैसे as per my knowledge last year तक, जुलाई तक एंटीजन टेस्ट करवाना पड़ता था thailand के केस में, चलने से पहले भी, और एक ऑन अराइवल आपका एंटीजन टेस्ट होता था। तो अभी आगे इसके बारे में क्या अपडेट आता है वो जल्दी से जल्दी हम आपको इन्फॉर्म करेंगे, क्योंकि काफ़ी लोगों की क्वेरीज भी आ रही हैं जो लोग NON-VACCINATED नहीं है, पार्शली वैक्सीनेटेड हैं। बच्चों के केस में अगर आप 18 साल से ऊपर के हैं तो दो डोजेज आपको लगी होनी चाहिए। बाकी जो बच्चे हैं अदरवाइज इन जनरल अभी तक जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है इसके बारे में कि जो बच्चे हैं वो those are exempted, ठीक है। अगर उनके पेरेंट्स वैक्सीनेटेड हैं तो वो ट्रैवल कर सकते हैं पेरेंट्स के साथ, लेकिन अगर बच्चे अकेले ट्रैवल कर रहे हैं, ठीक है, अंटिल लास्ट ईयर जो गाइडलाइंस थी उस हिसाब से बच्चे अगर अकेले ट्रैवल कर रहे हैं पेरेंट्स के साथ, मतलब कि पाँच साल सत्रह साल के बीच में है अगर वो हैं, तो उस केस में उन्हें एक डोज लगी होनी ज़रूरी होती थी। अभी चीज़ें कैसे और आगे निकल के आती हैं, काफ़ी डायनामिक हैं चेंजेस, ठीक है, तो इसलिए एक एक मिनट के लिए हमें ट्रैक डाउन करनी पड़ी हैं चीज़ें और ये चीज़ हमें ऐड करनी पड़ रही है। Special thanks to one of our viewers जिन्होंने इस चीज़ को क्लैरिफाई किया, टाइमली बताया और इस वीडियो के अंदर मैं इस चीज़ को डाल पाया। पहली चीज़ ये है कि आप जो लिस्ट ऑफ अप्रूव्ड वैक्सीन्स हैं अपने सामने स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये लिस्ट ऑफ अप्रूव्ड वैक्सीन्स हैं thailand के केस के अंदर, ओके। अब इसके अलावा क्या हम बात करना चाहते हैं कि जो आपके वैक्सीन के सर्टिफिकेट्स हैं उसके रिलेटेड बात करता हूँ। तो पहली चीज़ तो ये है कि आपके वैक्सीन के सर्टिफिकेट पे बहुत clearly first name last name होना ज़रूरी है, ओके। डेट ऑफ बर्थ जो है आपके वैक्सीन के सर्टिफिकेट पे होनी ज़रूरी है। नेशनैलिटी आपकी स्पेसिफाइड होनी चाहिए वैक्सीन के सर्टिफिकेट पे। पासपोर्ट आइडेंटिफिकेशन नंबर वो भी आपको, आपका जो वैक्सीन का सर्टिफिकेट है वो पा, आपका पासपोर्ट नंबर के साथ लिंक्ड होना चाहिए। कैसे कर सकते हैं? कोविन पोर्टल पे जाओ, एक स्पेशल लिंक दिया हुआ है, वहाँ जाके आप अपने वैक्सीन के कार्ड्स को लिंक कर सकते हो बहुत अच्छे से।
अब इसके अलावा जो नाम है वैक्सीन का वो भी उस पर लिस्टेड होना चाहिए। वैक्सीनेशन की डेट आपके उस पर होनी चाहिए, कब पहली डोज लगी, दूसरी लगी है, बूस्टर लगी, और कौन सा मैन्युफैक्चर था वैक्सीन का, वो जनरली दी होती हैं चीज़ें। तो ये जो सर्टिफिकेट्स हैं ये भी आप कोविन पोर्टल से ही डाउनलोड करें, और उसको डाउनलोड करने से पहले मेक श्योर कि आपका पासपोर्ट का नंबर उस पर रिफ्लेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है ना। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है, क्योंकि एक टाइम मैं आपको पास्ट में बताऊं, जब हम वीडियोस करते थे दो साल पहले, तीन साल पहले thailand पे, तो वहाँ पे बड़े सारे ऐसे केसेस आए थे जहाँ पे वैक्सीनेशन कार्ड भी लोगों के अप्रूव नहीं किए जा रहे थे, या एयरलाइंस क्वेश्चन कर रहे थे, लोगों को फ्लाइट बोर्ड करने नहीं दे रहे थे। तो इसलिए उस उसी टाइम को दोबारा रेफर करते हुए मैं इस वीडियो को कर रहा हूँ, और मैं आपको ये बता रहा हूँ कि ये सब चीज़ें आपके वैक्सीन सर्टिफिकेट पे होनी चाहिए, पासपोर्ट के साथ लिंक्ड होना चाहिए। ऑलराइट, इस वीडियो के अंदर मैं एक चीज़ और ऐड करना चाहता हूँ आपके साथ कि काफ़ी लोगों के कमेंट सेक्शन के थ्रू सवाल आते हैं कि क्या हम आ, होटल्स जो है रिज़र्व करके चले, क्या हम रिज़र्व कर सकते हैं, क्या हम बाद में पे करते हैं। I totally understand your concern, क्योंकि हम मॉनेटरी रिस्क इस वक्त नहीं लेना चाहते, लेकिन let me tell you कि मान लीजिए एक एग्जाम्पल लेता हूँ मैं, एग्जाम्पल के तौर पे, हालांकि कोई गाइडलाइंस क्लियर इंस्ट्रक्शंस नहीं है, कोई ऑन अराइवल टेस्ट नहीं आपको पता है thailand में, ना चलने से पहले कराना ना पहुंच के कराना, ठीक है ना, ये तो क्लियर है सबको। अब बात यह है कि इस केस में मान लीजिए होटल की रिजर्वेशंस मैं करा के नहीं जाता, मैं चला जाता हूँ, एयरपोर्ट पे कहीं ना कहीं थर्मल स्क्रीनिंग्स तो होंगी, टेम्परेचर चेक होगा। अगर उसके अंदर टेम्परेचर, आपको बॉडी टेम्परेचर ज़्यादा हुआ, ठीक है ना, या कोई सिम्टम्स आपको लगे, मशीन के थ्रू पता लग गया, आपको वो रोक लें और आपको कहे कि नहीं आपको टेस्ट कराना पड़ेगा, तो उस वक्त आपको अगर आइसोलेट भी करना पड़ेगा तो कैसे करेंगे आप, कहाँ करेंगे? तो होटल्स की बुकिंग कंफर्म लेके चलना ताकि आपके पास एक वैलिड जस्टिफिकेशन हो कि भाई मैं होटल जाऊंगा और वहाँ जाके आइसोलेट कर दूंगा, चाहे आप मुझे अपनी गाड़ी पे छोड़ दो, ठीक है। तो ये एक्सेप्शनल केसेस की मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन इस चीज़ को डालना बहुत ज़रूरी है, सबको समझाना ज़रूरी है कि कंफर्म बुकिंग्स हो आपके पास तो ज़्यादा अच्छा, नहीं तो वो अपनी मर्ज़ी से कहीं आपको क्वारंटीन आइसोलेट ना कर दें, वो आपको बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव पड़ जाएगा अगर ऐसी नौबत आ गई। ओके, हालांकि अभी मैं फिर बोलता हूँ कि क्लियर गाइडलाइन इंस्ट्रक्शंस नहीं है, क्योंकि क्वारंटीन प्रोटोकॉल्स उन्होंने स्क्रैप कर दिए थे, लेकिन एक आप खुद सोच के देखें कि क्या हो सकता है उस केस के अंदर। तो वो मैंने आपको बता दिया क्योंकि पिछले तीन चार साल से इस किस्म की हम वीडियोस कर रहे हैं और हमें पता है कि पहले क्या हालात थे, ठीक है ना, डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियोज हम लोगों के साथ लाइव सेशंस में भी शेयर किया करते थे, तो इसलिए मैं इस चीज़ को बोल रहा हूँ। And let me tell you, whatever the cases, अब एयरलाइंस के हाथ में सब कुछ दे दिया उन्होंने, तो please do not forget to call your airlines for these requirements, ठीक है, उनसे जो अपडेटेड जो रियल टाइम आप जो अपडेट्स हैं ले सकते हैं। तो ये थी आज एक छोटी सी वीडियो THAILAND TRAVEL UPDATE पे। कुछ और पता लगता तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, लेकिन तब तक के लिए अपना ख्याल रखें बहुत बहुत और ध्यान से ट्रैवल करें। That's all I have to say. Goodbye and take care.